तो अभी विन कॉइन की प्राइस की बात करें तो इसमें अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिला है। वन डे में ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट का पंप देखने को मिला है। अभी इसकी प्राइस जो है ऑलमोस्ट यूएसडीटी में बात करें तो ऊपर zero point nine seven one five U S D T चल रही है। इसके प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करेंगे, इस, इसकी प्राइस कहाँ तक जा सकती है, नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकते हैं, कहाँ पे इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा, डेली क्लोजिंग कहाँ पर होनी चाहिए, कहाँ पर एक सपोर्ट एरिया इसने मेंटेन करके रखा है, इन सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। इससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX app download नहीं किया है तो जल्दी से CoinDCX app download करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का Ethereum as a sign up bonus, और आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी इथेरियम अर्न कर सकते हैं। तो यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ से आप डाउनलोड करेंगे तभी आपको बोनस देखने को मिलेगा। अभी इसकी प्राइस में अच्छा खासा ब्रेकआउट हुआ है, लगातार दो दिनों से अच्छी खासी स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल बनी है। इससे पहले आठ दस दिन पहले अच्छा खासा ब्रेकआउट दो तीन दिन ऐसे हमें देखने को मिला था। फिर इसने थोड़ा सा करेक्शन लिया ऑलमोस्ट सेवन यूएसडीटी सेवन सेंट से लेकर के अभी इसकी प्राइस जो है टेन तक पहुंच गई है ऑलमोस्ट। वहाँ से अगर बात करें तो सेवन से लेकर के फोर्टी फाइव से लेकर फिफ्टी परसेंट का पंप हमें देखने को मिला है दो दिनों के अंदर। तो एक जो सपोर्ट एरिया मेंटेन करके रखा है, जो इसका प्रीवियस रेजिस्टेंस था, जो सेवन वाला एरिया है, सेवन ऑलमोस्ट कहें सिक्स एट, सिक्स एट नहीं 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 हाँ सिक्स एट डबल ज़ीरो से लेकर के तो सेवन ट्रिपल ज़ीरो वाला जो एरिया है ये इसका लिए प्रीवियस रेजिस्टेंस था। इसको इसने अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ ब्रेक किया और जो रेजिस्टेंस एरिया था इसको अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ ब्रेक किया और नेक्स्ट रेजिस्टेंस को भी टच करके आया था और वहाँ से फिर डेली क्लोजिंग जो हुई थी वो उससे नीचे हुई थी। और अभी ये वाला एरिया जो है इसके लिए एज ए सपोर्ट काम कर रहा है। ऑलमोस्ट सेवन डबल ज़ीरो वाला एरिया जो है वो इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया अभी इसने मेंटेन करके रखा हुआ है। रेजिस्टेंस एरिया की बात करें तो जो eight U S D U eight eight double zero से लेकर के एट टू डबल ज़ीरो वाला एरिया जो है वो वाला एरिया इसने एज अ रेजिस्टेंस अभी ये फेस कर रहा है और ये वाला एरिया इसने ऑलमोस्ट ब्रेक कर दिया है। वन डे की कैंडल अच्छी खासी ग्रीन कैंडल बनी है अब तक की और अच्छा खासा ब्रेकआउट है। और कहें कि फोर आवर का चार्ट में फोर आवर की जो कैंडल है वो इससे ऊपर क्लोज हुई है और बस वन डे की कैंडल इससे ऊपर क्लोज होती है तो इसका जो सपोर्ट एरिया है वो एट डबल ज़ीरो से नाइन डबल ज़ीरो वाला एरिया जो है इसको नेक्स्ट सपोर्ट एरिया बन जाएगा। तो बस फोर आवर वाला वाली वाला वाली जो कैंडल है वो तो इससे ऊपर क्लोज हो गई है, यही एक्सपेक्टेशन थी और इसी के चलते अच्छा खासा ब्रेकआउट हुआ है इसी कैंडल के चलते। बस वन डे की जो कैंडल है वो एट फाइव डबल ज़ीरो से ऊपर क्लोज होनी चाहिए। एट फाइव डबल ज़ीरो से ऊपर क्लोज होती है वन डे की कैंडल तो नेक्स्ट जो टारगेट हमारा रहेगा वो रहेगा थर्टीन डबल ज़ीरो वाला, ट्वेल्व फाइव डबल ज़ीरो से लेकर के Almost thirteen double triple zero, thirteen triple zero, तेरह हज़ार वाला जो एरिया है वो एरिया इसके लिए नेक्स्ट रेजिस्टेंस एरिया रहेगा। तो वो वो एरिया ब्रेक करता है तो नेक्स्ट टारगेट जो रहेगा वो सत्ताईस हज़ार वाला रहेगा एरिया, जो कि इसका ऑल टाइम हाई है। तो अभी आपने इसमें अगर बाय किया होगा सेवन वाले एरिया पे, एट वाले एरिया पे भी अगर आपने बाय किया होगा तो ऑलमोस्ट आपको अगर सेवन वाले एरिया पर अगर आपने बाय किया तो ऑलमोस्ट forty to forty five percent का आपको प्रॉफिट हो रहा होगा। एट वाले एरिया पर आपने बाय किया तो ट्वेंटी फाइव परसेंट का आपको अभी प्रॉफिट हो रहा होगा। तो बस आपको देख के रखना है, अभी जो कैंडल फोर आवर वाली कैंडल है ये इसी एरिया को मेंटेन करके रखे और ऑलमोस्ट नाइन फाइव डबल ज़ीरो से ऊपर ही ऊपर रहे। अगर इससे ऊपर ही ऊपर रहती है तो नेक्स्ट कैंडल में थोड़ा सा करेक्शन देख सकते हैं हम, लेकिन nine double nine double zero से ऊपर ही रहेगा। अगर ये वाली candle nine double nine five double zero से ऊपर क्लोज होती है तो नेक्स्ट भी हमारी कैंडल जो है फोर आवर की वो उससे ऊपर रहेगी। और इसके चलते थोड़े करेक्शन मोड के चलते हमारी जो डेली कैंडल है वो इस एरिया से ऊपर क्लोज रहेगी। इस एरिया से ऊपर क्लोज रहती है तो हमारे लिए बहुत अच्छा है। नेक्स्ट जो हमारे टारगेट्स हैं वो हिट होते जाएंगे। यहाँ से थोड़ा सा करेक्शन मोड लेगा तो इस एरिया को मेंटेन करके रखेगा, इस एरिया को मेंटेन करके रखेगा, क्योंकि दो दो तीन बार इस एरिया से इसको रिजेक्शन मिला है तो अब इसने अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ ब्रेक किया है। यहाँ पर एक चीज़ हमें देखने को मिल रही है, यहाँ पर इसमें विक हमें देखने को नहीं मिली है नीचे की तरफ, भरी पूरी कैंडल है तो ये पूरा बुलिश साइन हमें देख नज़र आ रहा है। और ये बुलिश साइन जो है ये कहता है कि यहाँ जो कैंडल रहेगी वो इससे ऊपर क्लोज होगी। दूसरी चीज़ है हमारे लिए एक और, ज़्यादा वॉल्यूम भी नहीं आ रहा है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा वॉल्यूम आ रहा है, एक नॉर्मल वॉल्यूम के साथ अच्छी खासी कैंडल बनी है। तो ये पूरी तरह बुलिश साइन है और इससे ऊपर ही रहेगा, ये एक्सपेक्टेड है। और ये अगर इससे ऊपर रहता है तो दो चार दिन इस एरिया को मेंटेन करके रख, रखेगा। ये eight eight two double zero से एट फाइव डबल ज़ीरो वाला जो एरिया इसको मेंटेन करके रखेगा। और फिर नेक्स्ट टारगेट जो है वो ट्वेल्व ट्वेल्व थाउजेंड से लेकर थर्टीन थाउजेंड वाला एरिया वो रहेगा नेक्स्ट इसका टारगेट। तो आपको अगर बाई करना है तो इस एरिया को आप देख के रखें, एट टू डबल ज़ीरो से लेकर के एट फाइव डबल ज़ीरो इस एरिया के ऊपर अगर ये आता है, अभी की बात नहीं है, दो चार दिन अगर इस एरिया को मेंटेन करके रखता है, इस एरिया को अगर दो चार दिन मेंटेन करके रखता है तो फिर आप इस एरिया में बाई कर सकते हैं, इसमें एंट्री ले सकते हैं। और अगर इस एरिया को मेंटेन नहीं करता है, बाई चांस इस ये एरिया ब्रेक होता है, तो इसका जो सपोर्ट है सेवन डबल ज़ीरो वाला जो सपोर्ट है, सेवन ट्रिपल ज़ीरो वाला जो सपोर्ट है, ये तो मेंटेन करके रखेगा। तो फिर आप एट ट्रिपल ज़ीरो या फिर सेवन फाइव डबल ज़ीरो वाला जो एरिया है उसको आप देख सकते हैं, उसमें आप एंट्री ले सकते हैं। बाकी शॉर्ट टर्म के हिसाब से अगर आप दिसंबर लास्ट तक का देखते हैं टारगेट तो हो सकता है ये अपना जो प्रीवियस हाई है तेरह थर्टीन थाउजेंड वाला या उससे ऊपर रहेगा, और उससे थोड़ा सा अगर ज़्यादा और अच्छा बुलिश रहे तो हो सकता है ऑल टाइम हाई भी क्रॉस कर जाए। और लॉन्ग टर्म के लिए तो बहुत ज़्यादा बुलिश चाहिए, ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि एक सेंट भी हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं, और वन सेंट हो जाएगा तो अभी ऑलमोस्ट वहाँ से आपको वहाँ पहुँचने में ऑलमोस्ट आपको जो अमाउंट है वो थर्टी एक्स तो हो ही जाएगा, तो थर्टी एक्स से भी ज़्यादा हो जाएगा ऑलमोस्ट। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी आप खुद की रिसर्च, खुद का टीए ज़रूर करें। यहाँ पर ऐसा नहीं मैंने बता दिया था आप आंखें बंद करके बाय कर लें या सेल कर दें, खुद का टीए खुद का रिसर्च ज़रूर करें। यहाँ पर हम कोई financial advice, कोई investment advice नहीं देते हैं। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस पे है ताकि आपको थोड़ा सा कैंडल पैटर्न समझ में आए, चीज़ें समझ में आए, सपोर्ट वगैरह, सपोर्ट एरिया वगैरह समझ में आए, ताकि आप खुद का टीए भी कर सकें और खुद की आपकी जो एनालिसिस है वो कर सकें, उसी के हिसाब से आप बाय करें। क्योंकि ऐसा है कि यहाँ पर हमने बता दिया, आपने बाय कर लिया, फिर मार्केट में कोई वॉलेटिलिटी आ गई, वेल्स ने एक्युमुलेट कर दिया, कोई नेगेटिव न्यूज़ आ गई, मार्केट गिर गया, फिर आप ब्लेम करते हैं। तो ये चीज़ें हालांकि आपका ब्लेम करना भी ठीक है, लेकिन वही है कि हम बिल्कुल श्योर अगर आपको बोलते हैं तो वो ब्लेम करना बनता है। यहाँ पर सारी चीज़ें जो है वो प्रेडिक्शन, नाम ही इसका प्रेडिक्शन है तो प्रेडिक्ट ही होती है ना, फ्यूचर आपने देखा ना हमने देखा है। तो वही है, रिस्की मार्केट है, तो अगर क्रिप्टो में नए हैं तो ऑलमोस्ट एट टू टेन मंथ वाला होल्डिंग अमाउंट ज़रूर रखें और एज अ लर्निंग के तौर पे थोड़ा थोड़ा अमाउंट लगाएं और प्रॉफिट बुक करते रहें। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.